व्याकरण का महावरे पार्ट समाप्त कर दिया था तो आज हम इस कर्षा में जैसे कि आप बोल्ड में देख सकते हैं चैक्टर का नावल का है भारत के बच्चे यह एक कमिता है और आज अब यह टेक्स बुक से शुरू करेंगे मैं चाहूगा कि यह कमिता है और इस कमिता को आप मेरे साथ अच्छे से तोड़ाएं हैं यह चरंग है चलिए हम पढ़ते हैं कमिता हैं भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएंगे आए सौत उफान सामने रोकना हमको पाएंगे हमेन सम्झो नहें मुन हैновpe हम साहस के उभोते हैं डिलके ओके मजबूत बढ़े हम तनके लगते ओले है जो हम से टक कर ले गा हम उसको समग सिखाएंगे हमों हमेन समझो छोटे हम हैं काम बढ़े करने बाले जैसे कि आप देख सकते हैं इस कविता को मैं आपको एक एक पंतियो एक पैरेग्राफ आपको समझाओ का जैसे कि पहला पैरेग्राफ पर हम भारत के बच्चे हैं यहां पर कहा गया है कि हम सभी भारत के बच्चे हैं इस देश के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएगे औ हमें न समझो, न नहीं हम हैं काम बढ़े करने वाई हम हम भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएंगे आए सो दूफान सामने रोग नहां हो पाएगी हमें नसम्जो नलहे मुन्ने हम साहस के पुत्ले हैं दिल के हैं मज़ूप पड़े हम तन के लगते दुबले हैं जो हमसे टकर लेगा हम उ काम बढ़े करने वाई हैं तो यह कविदा की कुछ पंत्या है और बाकी है जो मैं आपको बुस्रेक रिक्षान सिखाऊंगा चलिए हमको शब्द अर्थ कर लेए जैसे कि आप बोड़ उपर देख सकते हैं मैं शब्द अर्थ मिकाएं जैसे कि पहला है साहस साहस का मतलब हो तनिक मतलब जरा थोड़ा निवचावर करता मतलब बलिदार उसी प्रतार पूर्ण मतलब पूरी अभिलाशा मतलब इच्छा एक पार और मैं पढ़ा देखाँ आपको शब्द अर्थ साहस का मतलब हिम्मत तन शरीम टकर लेगा मुकाबला करेगा बाधाओ कठी नाओ कठी जरा थोड़ा निवचावर बलिदार पूर्ण पूरी अभिलाशा इच्छा चलिए और एक पर मेरे साथ कविलाशा को दोरा लीजिए उच्छा रख अच्छे से कीजिएगा हम भारत के बच्चे हैं बस आगे वढ़ते जाएंगे आए सो तुपां सामने रोपन हम को पाएंगे हमेन समझो नन हे मुनने हम साहस के पुतले हैं दिल के है मजबूत बड़े हम तन के लगते दुबले हैं जो हम से टक कर लेगा हम उसको सबक सिखाएंगे हमेन समझो काम बड़े करने वाद है तो इसी के साथ मैं आज की कर्षा को यहीं पर समाप करता हूँ दूसरे कर्षा में क्या लिक्निकार के कर्षा में हम इसके अन्य पंतियों को अच्छे से पढ़ेंगे और बहुत सारे शमदर सीखेंगे अब तक की बेर खन्य बार